दोस्तों गर आप भी जस्प्रित बुम्रा को एक बहतरीन गेंदबाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर किजेगा दोस्तों पांच नवंबर को भारत और स्कॉर्ट लैंड के बीच खेले जा रहे हैं मुकाबले में भारती टीम के गेंदबाजों के सामने स्कॉर्ट लैंड के बलेबाज पूरी तरीके से घुटने टेकते हुए नजर आए और भारती टीम के गेंदबाजों ने स्कॉर्ट ल काबला खिला जा रहा है जिसमें टीम के कप्तान विराट कोली ने आखिरकार स्टी 20 वर्ल्ड कप में अपना पहला टॉस जीता जो कि एक बहुत ही मतोपूंट टॉस जीतना रहा क्योंकि अगर विराट कोली इस मुकाबले में टॉस हारते तो उनके लिए परशानिया काफी ज हा देगी दोस्तों इस मुकाबले में भारते टीम के ओर से गेंदबाजी की शुरुआत करते नजर आये जस्परिद बुम्रा जो शुरुआत में तो काफी जादा खराब लाए में नजर आ रहे थे क्योंकि उन्होंने पहले य ओवर में स्कॉर्ट लेंड जैसी कमजूर ट जिसके बाद स्कॉर्ट लेंड की टीम का स्कॉर पहले दो वर में बिना किसी नुकसान के 13 रन था लेकिन दोस्तों उसके बाद जब तीसरा वर जस्परिद बुम्रा डालने के लिए आये तो वो एक अलगी कॉन्फिडेंस में नजर आ रहे थे उन्हें देखकर ऐसा लग र हो गए और वो सिर्फ एक रन बनाकर जस्परिद बुम्रा का शिकार हुए इसके बाद दोस्तों इसी ओबर में जस्परिद बुम्रा ने इतनी खतरनाक गेंड डाली जिसमें उन्होंने बिना कोई रन दिये एक विकेट अपने नाम किया और इसी के साथ अब जस्परिद ब गुम्रा को इस गेंड पर विकेट ना मिल पाया लेकिन अब भारती टीम पूरी तरीके से स्कॉटलेंड पर अपना दवाव बना चुकी थी क्योंकि भारती टीम का हर एक गेंदबाज स्कॉटलेंड के बलेबाजों को रन बनाने का मौका ही नहीं दे रहा था जिसके तीन जबरदस चौके जड़कर 12 रन बटोरे और इसी के साथ स्कॉटलेंड की टीम का स्कॉर चार ओवर में एक विकेट खोकर 25 रन था लेकिन दोस्तों इसके बाद एक बार फिर भारती टीम के गेंदबाजों ने स्कॉटलेंड की टीम के उपर दबाव बनाना शुरू कर जब पावर प्ले का आखरी ओवर डालने आये मुहमद शमी जिन्होंने आते ही खतरनाक नजर आ रहे जौर्ज मांसी को एक गलत शौट खेलने पर मजबूर कर दिया और उन्हें हार्दिक पांडिया के हाथों कैच थमा कर 24 रन पर आउट करके स्कॉटलेंड की टीम को धरा शाही करके रख दिया इस विकेट के बाद भारती टीम के गेंदबाज पूरी तरीके से स्कॉटलेंड के बलेबाजों के सामने खतरनाक पड़ते हुए नजर आ रहे थे इसके बाद दोस्तों अगले ये ओवर में भारती टीम के हरफन मौला खिलाडी रविंद्र अपनी खतरनाक गेंदबाजी के सामने स्कॉटलेंड की टीम को घुटनों पर ला दिया जहां उन्होंने पहले रिच बैरिंग्टन को बिना खाता खोले उन्हें बोल्ड करके पवेलियन का रास्ता दिखाया वहीं सोवर की आखरी गेंद पर मैथ्यू क्रॉस को दो रन पर स्कॉटलेंड के टीम के बलेबाजी करम को पूरी तरीके से धराशाही करके रख दिया दोस्तों स्कॉटलेंड के बलेबाज पूरी तरीके से भारते टीम के गेंदबाजों के सामने पानी पीते हुए नज़र आ रहे थे और भारते टीम का हर एक गेंदबाज भी नहीं बनाने देगी लेकिन दोस्तों आप सभी भारती टीम के इस शांदार गेंदवाजी को दस में से कितने अंक देना चाहेंगे नीचे कमेंट सेक्षन में कमेंट करके जरूर बताईएगा और ऐसी खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी यूटूब चैनल को